हमने टैक किया है कि आने वाले विधानसभा चुनाओं में उत्तर प्रदेश में कॉंग्रेस पार्टी 40 प्रतिशत टिकेट महिलाओं को देगी कि आज हमारी पहली प्रतिग्या के बारे में बात करना चाहती हूं है हमने टैक किया है कि आने वाले विधानसभा चुनाओं में उत्तर प्रदेश में कॉंग्रेस पार्टी 40 प्रतिशत टिकेट महिलाओं को देगी हमारी प्रतिग्या है कि महिलाओं उत्तर प्रदेश की राजनीती में पूरी तरह से भागीदार होंगी ये फैसला हम दे किसलिए किया जब मैं 2019 के चुनाओं में उत्तर प्रदेश प्रचार के लिए आई थी तो इलाबार युनिवरस्टी की कुछ लड़किया मैंसे मिली और उन्होंने मुझे बताया कि किस तरह से युनिवरस्टी के नियम कानून हॉस्टिल के नियम कानून उनके लिए अलग थे और पुरुशों के लिए अलग ये निर्ने उनके लिए लिया है ये निर्ने मैंने उस महिला के लिया है जिसने गंगा यात्रा के दौरान मेरी नाओ को वापस तट पर बुलाके कहा कि मेरे गाओं में पाथशाला नहीं है मैं अपने बच्चों को पढ़ाना चाहती हूँ ये निर्ने उस लड़की प्रयाग राज की एक लड़की पारो के लिए लिया गया है जिसमें मेरा हाथ पकड़के मुझे कहा कि दीदी बड़ी होकर मैं नेता बनना चाहती हूँ ये निर्ने उसके लिए है ये निर्ने चंदोली में जो शहीद एरफोस के पाइलट है उनकी बहन वैश्णवी के लिए है जिसने मुझे कहा कि उनके भाई शहीद हो गए है लेकिन वो पाइलट बनना चाहती है ये निर्ने उन्नाव की उस लड़की के लिए है जिसको जलाया गया मारा गया उसकी भावी के लिए है जो आज भी संगरश कर रही है उसका और उसकी नौ सार की भावी की बेटी के लिए है जिसको स्कूल में धंकाया गया था यह निर्ने हात्रस की उसमा के लिए है। जिसने मुझे गले लगाकर कहा कि उसको न्याएं चाहिए। उसको न्याएं नहीं मिल रहा है। ये निर्ने रमेश कश्यप की बेटी के लिए है, उसका नाम भी वेश्णुवी है, जो बड़ी हो का डॉक्टर बनना चाहती है, लखीमपुर में एक लड़की मेर से मिली, मैंने उससे पूछा क्या बनना चाहती हो बड़ी हो के उसने का प्रधान मंतरी बनना चाहती हूँ, उसके लिए है ये निर्ने, ये निर्ने लखनों के एक बस्ती में लक्षमी वालमिकी के लिए है, जो आई टी आई पड़ी है, बी ए की है, उसने कंप्यूटर पास्ट किया है, आज तक उसे नौकरी नहीं मिली है, ये निर्ने उसके लिए है, ये निर्ने सोन भद्र में उ महिला के लिए है जिसका नाम किसमत है जिसने अपने लोगों के लिए आवाज उठाई संघर्ज किया और न्याय मांगा यह निन्ने उत्तर प्रदेश की हर एक महिला के लिए है जो बदलाव चाहती है जो न्याय चाहती है जो एकता चाहती है जो चाहती है कि आगे बड़े उ जाएगा, मेरिट के अधार पर, वो कितना काम कर रही है, कितना उसके विधानसभा के लोग उनको पहचानते हैं, उसके हिसाब से दिया जाएगा। ये फैसला महिलाओं के सशक्तिकरन के लिए है, इसके पीछे और कोई छुपा राज नहीं है। कर दो कर दो, अाएगा कर दो कर दो, जाएगा है, अाएगा है।